दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न। आप सबका स्वागत है hindi ki bindi चैनल पर। हिंदी भाषा, हिंदी व्याकरण, हिंदी साहित्य से संबंधित तमाम तरह के तथ्यात्मक टॉपिकों की जानकारी हम इस चैनल के माध्यम से देते हैं। आइए आज नया टॉपिक कुछ सीखते हैं।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं कक्षा बारह की हिंदी पुस्तक अंतरा के पाठ गाँधीनेहरुऔरयास्सेरअराफात, जिसको भीष्म साहनी ने लिखा है। ये भीष्म साहनी की मूल आत्मकथा आज के अतीत का एक अंश है। इस पाठ के प्रश्नोत्तर। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आप सबसे निवेदन है, यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएँ ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। पहला प्रश्न है, लेखक सेवाग्राम कब और क्यों गया था? उत्तर है, सन 1938 में लेखक सेवाग्राम गया था और लेखक सेवाग्राम गाँधी जी से मिलने के लिए गया था। वह गाँधी जी से मिलने के लिए अत्यंत इच्छुक था। प्रश्न नंबर दो, लेखक का गाँधी जी के साथ चलने का पहला अनुभव किस प्रकार का रहा? उत्तर है, लेखक के भाई पहले से ही गाँधी जी को देखने के लिए एक निश्चित स्थान पर आते थे। उन्होंने लेखक से कहा था कि गाँधी जी से मिलने के लिए उन्हें सुबह सात ही बजे वहाँ आना होगा, क्योंकि गाँधी जी हमेशा वहीं से गुजरते थे। सुबह सात बजते ही दोनों भाई गाँधी जी से मिलने के लिए भागते हुए वहाँ पहुँचे। लेखक उन्हें देखकर आश्चर्यचकित हो गए और उन्होंने बोला कि गाँधी जी जैसे चित्र में दिखते हैं वैसे ही असल जीवन में भी दिखते हैं। गाँधी जी ने जब यह बात सुनी तो उनके चेहरे पर मुस्कान आई और फिर वह आगे चले गए। प्रश्न नंबर तीन है, लेखक ने सेवाग्राम में किन लोगों के साथ, किन लोगों के आने का जिक्र किया है? उत्तर है, जवाहरलाल नेहरू, गाँधी जी, यास्सेर अराफात, पृथ्वी सिंह आज़ाद, मीरा बेन, खान अब्दुल गफ्फार खान, राजेंद्र बाबू, कस्तूरबा गांधी, ये सभी लोग सेवाग्राम में आए थे। अर्थात तत्कालीन समय के बड़े ही प्रसिद्ध सामाजिक नेता, राजनीतिक नेता, साहित्यकार आंदोलनकारी, ये सभी कलाविद, ये सभी लोग सेवाग्राम समय समय पर अपने यथा कार्य या स्थिति के अनुसार आए हैं। प्रश्न नंबर चार है, रोगी बालक के प्रति गांधी जी का व्यवहार किस प्रकार का था? उत्तर है, गांधी जी ने जब रोगी बालक को देखा तो उन्होंने उसके पेट पर हाथ फेरा और उसको उल्टी करने को कहा। जब वह उल्टी कर रहा था तो गांधी जी उसकी पीठ को हाथ फेर कर सहला रहे थे। थोड़ी ही देर में बालक की तबीयत ठीक हो गई और फिर गांधी जी ने बालक को कहा कि तू भी पागल है। रोगी बालक के प्रति गांधी जी का ऐसा ही व्यवहार था, यानी कि एक सहज व्यवहार जिसमें किसी प्रकार की कोई बनावटी करण की बू नहीं आती है। सहज स्थिति में ऐसा एहसास कराने के लिए तुम कुछ भी कर सकते हो, ठीक हो सकते हो आसानी से, और प्रयास करो सही करने का। प्रश्न नंबर पाँच है, कश्मीर के लोगों ने नेहरू जी का स्वागत किस प्रकार किया था? उत्तर है, कश्मीर के लोगों ने अलग अलग फूलों की मालाओं के साथ नेहरू जी का स्वागत किया था। प्रश्न नंबर छः है, अखबार वाली घटना से नेहरू जी के व्यक्तित्व की कौन सी विशेषता स्पष्ट होती है? उत्तर है, अखबार वाली घटना के माध्यम से हमें नेहरू जी के व्यक्तित्व में सहनशीलता, मितभाषी और शालीनता के होने का पता चलता है। अखबार वाली घटना यह है कि लेखक नेहरू जी के अखबार को पढ़ रहा था। नेहरू जी के यहाँ जब प्रतिदिन अखबार आता था तो लेखक वहाँ गया हुआ था, उसने अखबार जानबूझ के उठा लिया और उसको पता लग गया कि नेहरू जी आने वाले हैं, तो अखबार को और गंभीरता से देखने पढ़ने लगे। और लेखक ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उसको लगा कि नेहरू जी उससे अखबार वापस मांगेंगे तो वह उनसे उस समय बातचीत कर सकता है। जब नेहरू जी वापस आए तो उन्होंने देखा कि लेखक अखबार पढ़ रहे हैं, तो उन्होंने कुछ देर इंतज़ार किया कि शायद स्वयं ये पढ़ कर के अखबार मुझे दे दें। जब थोड़ा समय हो गया तो उन्होंने सोचा कि मुझे जाना है तो मैं एक बार सरसरी निगाह से अखबार देख लूँ, उसके बाद ये पढ़ते रहें। तो उन्होंने बड़ी विनम्रतापूर्वक लेखक से पूछा कि आपने अखबार पढ़ लिया हो तो मुझे दे दीजिए, मैं भी पढ़ लूँगा। यह सुनकर लेखक को बहुत खुशी हुई। प्रश्न नंबर सात है, फिलिस्तीन के प्रति भारत का रवैया बहुत सहानुभूतिपूर्ण एवं समर्थन भरा क्यों था? उत्तर है, भारत ने फिलिस्तीन को हमेशा सहानुभूति और समर्थन दिखाया है क्योंकि कोई अन्य देश उसके विकास के समर्थन में नहीं था। फिलिस्तीन के लोग बहुत ही अच्छे स्वभाव के थे और सभी के साथ विनम्रतापूर्वक बात करते थे, इसलिए भारत का रवैया फिलिस्तीन के प्रति अच्छा था। और जैसा कि हमने इस पाठ के अध्ययन में देखा कि फ़िलिस्तीन के प्रधान मंत्री अराफात ने लेखक की एवं भारत के आए हुए अन्य लोगों की किस तरह से मेहमान नवाजी की है, स्वयं आगे आगे चलकर उनके लिए कार्य करने का प्रयास किया है, तो निश्चित रूप से एक विनम्रतापूर्वक, एक सहजतापूर्वक व्यवहार दिखाई देता है। प्रश्न नंबर आठ है, अराफात के आतिथ्य प्रेम से संबंधित किन्हीं दो घटनाओं का वर्णन कीजिए। तो अराफात के आतिथ्य प्रेम से संबंधित दो घटना इस प्रकार हैं। पहली है कि अराफात बड़े ही प्रेम के साथ सभी से शहद का शरबत पीने को कह रहे थे। इसमें अनेक घटनाएँ आई हैं, आप किसी दो घटनाओं का जिक्र कर सकते हैं। दूसरी यह है कि उनका आतिथ्य प्रेम इतना था कि वे सभी को अनूठा फल खिला रहे थे और शहद की चटनी के बारे में बता रहे थे। आप उसमें और भी कुछ चीज़ जोड़ सकते हैं जो अनेक उदाहरण हैं, जैसे कि जब लेखक उस से थोड़ा सा फ्री हुए तो वो शौचालय गए तो देखा कि बाहर आए तो तौलिया लेकर के खुद अराफात उनके पास खड़े हुए हैं। तो ये उनका आतिथ्य, मतलब इस तरह से तत्परता हर जगह स्वयं मौजूद रहें और अपने अतिथियों का ध्यान रखें, ये बड़ी बात उनके आतिथ्य में दिखाई देती है। तो आप कोई भी दो घटनाएँ लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर नौ है, अराफात ने ऐसा क्यों बोला कि वे आपके ही नहीं हमारे भी नेता हैं, उतने ही आदरणीय जितने आपके लिए। इस कथन के आधार पर गांधी जी के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालिए। उत्तर है, अराफात ने बोला कि गांधी जी बस आपके नेता नहीं हैं, वे हम सभी के नेता हैं। अराफात ने यह कहकर गांधी जी के व्यक्तित्व को दर्शाया है। गांधी जी से प्रभावित होकर अन्य लोगों ने भी उनकी शिक्षा को अपनाया और उनसे ही कई नेताओं ने अहिंसावाद के बारे में जाना और सीखा है। गांधी जी निश्चित रूप से अपने समय ही नहीं, अपने समय के बाद के भी एक ऐसे प्रतिनिधि व्यक्ति के रूप में रहे जिन्होंने भाषा, देश, धर्म से बाहर निकलकर दूसरे लोगों के घरों में जगह बनाई, दूसरे लोगों के दिलों में जगह बनाई और अहिंसा, ईमानदारी, सत्य, इन सब का पालन करते हुए सद्भाव, प्रेम और भाईचारे का संदेश उन्होंने अपने विचारों एवं अपने जीवन के माध्यम से दिया। तो लोगों को लगा कि जब इस तरह का कोई विचार देता है तो वो किसी देश, धर्म, जाति, वर्ग, वर्ण के बंधन में नहीं बनता, बल्कि संपूर्ण प्रकृति का, संपूर्ण मनुष्य जाति का वह व्यक्ति होता है और कोई किसी से कुछ भी सीख सकता है। तो अन्य लोगों ने भी गांधी जी के व्यवहार से या गांधी जी जैसे अन्य व्यक्तियों के व्यवहार से बहुत कुछ सीखा है। तो ये निश्चित रूप से उस देश के लिए तो गर्व की बात है जहाँ पर वो जन्मे हैं, वो विभूति जन्मी है, लेकिन अन्य लोगों के लिए वो प्रेरणा स्रोत है। तो इसलिए उन्होंने ऐसा कहा। तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो। आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएँ। आशा है आपने वीडियो पूरी देखी होगी और आप निश्चित रूप से इससे लाभान्वित होंगे। यदि अच्छी लगी हो वीडियो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में कोई सवाल, जिज्ञासा, प्रश्न हो तो बताइएगा, हम उसका समाधान करने का प्रयास करेंगे। आप कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।